हलो फ्रेंड्स ओम साहिराम यह देखिए मैंने एक बेबी स्वेटर बनाया है रंग मी रंगा तो प्यारी डिजाइन पढ़ी इसमें आज हम लोग यह डिजाइन बनाना सीखेंगे तो चाहे आप इसको दो रंग से बनाए या इससे मैंने बनाया है कई रंग से पीछे से भी देखिए तो इसको चलिए बनाते हैं आपको बताने के लिए हमने थोड़े से फंदे डाल रखे हैं यह डिजाइन जो है छे फंदों के इसा आप से बनता है यानि पांच फंदे यह बीच वाले हैं और एक फंदा हमें चोड़ना पड़ता है तो इसमें कुछ फंदे बनाते हैं तो इसमें लगा देते हैं रानी कलर अज़ा है कर दो कि ऐसे दबल लेंगे अज़ा है शारे फंदे तीन हमने तीन फंदे मिल लिए इससे अभी यह वाइट वाला है इसको बिना बुने ऐसे उतार लेंगे जलाई पर फिर पांच फंदे बुनेंगे एक दो तीन चार पांच पांच फंदे मिल लिए फिर एक उतार लेंगे फिर पांच फंदे एक, दो, तीन, चार, पांच, एक उतार लेंगे और फिर ये फंदे मिल लेंगे दूसरी सलाई देखिए उल्टी तरफ से हम पहला फंदा उतार लेंगे फिर उनको आगे करेंगे और ये जितने भी हमारे पिंक कलर वाले हैं उनको बीन लेंगे सिधा-सिधा ये देखिए फिर उनको इधर करेंगे अपनी तरफ इस फंदे को उतार लेंगे जो हमने उतार रहा था उनकरेंगे पीछे और फिर इनको बेल लेंगे ये देखिए दो तीन चार पांच उनको करेंगे अपनी साइड ये फंदा जो उतार रहा था इसको उतार लेंगे उनकरेंगे उधर और बेल लेंगे यह देखिया, पाच फंदे बन गए, फिर उन करेंगे अपनी तरफ, फंदा उतारेंगे, करेंगे उधर, और यह बिल लेंगे, आ गई हमारी तीसरी सलाई, पहला फंदाम उतार लेंगे, उनको करेंगे पीछे, और एक सीधा, दो सीधा, और इसको जैसे हमने उतारा था, ऐसे ही इसको उतार लेंगे, फिर यह बिल लेंगे, जो फंदे हमारे बिने हुए हैं, उनको हम सीधा बिल लेंगे, जो हमने फंदा उतारा है, उसको उतार लें है ऐसे ही एम पूरी सल्हाइब बिनेंगे हैं जैसे हमने दूसरी सलाइब नहीं थी ऐसे हमने चौथी सलाइब भी बोल लिया अब हमें रंग बदलना है इसको दो हीं रंग में बतारहिए में vraiment 1 लगा दें दू रंग भी घृव में दो फंदे और बुनेंगे, एक, दो, इस वाले को अब उतार लेगे, इसको हमें नहीं बुनना है, अब पाँच बिनेंगे फिर, एक, दो, तीन, चार, पाँच, इस फंदा उतार लेगे, फिर देखिए, उल्टी स्लाई में, उनको करी उधर, सारे फंदे, जो पाँच हमारे हैं, पाँचो सीधे, उनको करी आगे, इस उतार लेगे, उतार लेगे बिना मुने, उन पीछे, फिर, बिने, उनिदर, बस, यदे के लाँच, यदे के, इसे का, इसा उर्टी लेगे, इसे का, इसे का, पिर देखे सीधी तरफ से, वहाँदा आसान भिनाई ही है। जो हमारे पांच फंदे हैं, वो हम सीधा सीधा भूनेंगे, और जो फंदे हमने उता रहे हैं, इसको उता लेगे। दोस्तों, आपको ये हमारी विनाई कैसे लगी मेरे बताने का तरीका फ्लीज आप लोग ये मनाएं, किसी भी प्रोजेक्ट में डालें आप अपने लिए बनाएं, बच्चो के लिए बनाएं दो रंगसे बनाएं, कई रंगसे बनाएं ये बिनाई बहुत ही अच्छे लगती जैसा कि आपको दिख रहा है स्वेटर में तो मेरी वीडियो को आप देखा करिए पूरा पूरा जरा सभी अच्छा लगे तो लाइक कर दिया करें देखिए और फिर आगे उल्टी से लगे उल्टी तरफ से भी ध्यान देने वाला है थोड़ा पहले फंदा उतार लेंगे उनको आगे की तरफ करिए और ये पाँचो फंदा सिधा भूल लेज़े अगर कहीं आप उन इधर करना भूल गई तो ऐसे उतार लेंगी तफिर उसको बिनेंगी तो बीच में ये फंदा आ जाएगा वाइट तो इसको ऐसे कर लीजे पहले फिर ये फंदा उतार लीजे फ आगे कर लिए अपनी साइड करिए और ऐसे बना लिए तो दिखाते हैं देखिए दो डिजाइन बन गई देखिए फिर अगर और रंग लगाना है तो अब हम एक करेंगे यह हमारा एक है यह दो छोड़ के यह फंदा उतारेंगे चलिए एक रंग और लगा के आपको बता देते हैं इस बात का ध्यान रखिए कि जो हमने फंदा उतारा है यह बीच में रहेगा तो दो फंदा इधर का दो फंदा इधर का पांच यह अब इस रंग से बनेगा जो भी रंग हम नया लगाएंगे इसको उतार लीजे अब यह पांच फंदे इससे बन जाएगे दो यह हो गया यह जो हमने उतारा था यह तीन हो गया चार और यह पांच इसको उतार देंगे और यह बना लेंगे ऐसे ऐसे बनाते जाएगे पॉस्थ यह तेंगे देखें यह बना ख़िए खिजा है थैंक यू था हम house आझ